ये एक स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन है बच्चों। पहला स्टेटमेंट आपको यहाँ गिवन है, the boiling points of the following hydrides of group 16 elements increases in the order. आपको ग्रुप 16 एलिमेंट्स के हाइड्राइड्स का बॉइलिंग पॉइंट का ऑर्डर गिवन है। H2O से लेकर के H2Te तक आपको इंक्रीजिंग ऑर्डर दिया हुआ है हाइड्राइड्स का, ठीक है। सेकंड स्टेटमेंट गिवन है, the boiling points of these hydrides increase with increase in molar mass. Molecular mass बढ़ने के साथ साथ बॉइलिंग पॉइंट इन हाइड्राइड्स का बढ़ता है, ये बोला जा रहा है, ठीक है। आपको चेक करना है कि दोनों स्टेटमेंट सही हैं या दोनों ही गलत हैं, या पहला सही है दूसरा गलत है, दूसरा सही है पहला गलत है, आपको बताना है। हम जानते हैं इनके बॉइलिंग पॉइंट के ऑर्डर के अंदर जब भी हम बॉइलिंग पॉइंट चेक करते हैं तो चेक करते हैं कंपाउंड्स में आपस के अट्रैक्शंस कौन से वर्क कर रहे हैं। जैसे हम जानते हैं वाटर की बात करें तो वाटर में हम जानते हैं एच बॉन्डिंग होती है। कौन सी बॉन्डिंग वर्क करती है? H bonding. और अगर H2S में देखें, H2SE में देखें और H2TE के अंदर देखें तो इनमें एच बॉन्डिंग जैसा कुछ नहीं है, ठीक है। अगर एच बॉन्डिंग नहीं है तो इनके अंदर आपस में कौन से अट्रैक्शंस होंगे? वॉन्डरवॉल फोर्सेस। तो इनमें वॉन्डरवॉल फोर्सेस वर्क कर रहे हैं। और H2S से लेकर के H2TE तक टॉप टू बॉटम हम मूव कर रहे हैं तो हम जानते हैं मॉलिक्यूलर मास जो है वो बढ़ रहा है, तो इनका मॉलिक्यूलर मास यहाँ से बढ़ रहा है, ठीक है। Molecular mass van der Waals force के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है तो उस हिसाब से वॉन्डरवॉल फोर्सेस भी बढ़ रहे हैं। वॉन्डरवॉल फोर्सेस बढ़ रहे हैं तो हम जानते हैं आपसी अट्रैक्शन बढ़ने के साथ साथ बॉइलिंग पॉइंट की वैल्यू भी बढ़ेगी, तो इन तीनों में बॉइलिंग पॉइंट का वैल्यू ऊपर से नीचे बढ़ रहा है। लेकिन H2O में कौन सी बॉन्डिंग वर्क कर रही है? H bonding. और H bonding की स्ट्रेंथ वॉन्डरवॉल फोर्स से ज्यादा होती है, तो देखा जाए तो बॉइलिंग पॉइंट के ऑर्डर में H2O को इन सबसे आगे आना चाहिए। तो अगर हम बॉइलिंग पॉइंट का ऑर्डर लिखते हैं यहाँ पर तो उसमें H2O सबसे आगे आएगा, उसके बाद में सेकंड नंबर पे जाएगा, इन तीनों में मॉलिक्यूलर मास से देख रहे हैं तो H2Te second number पे जाना चाहिए, थर्ड नंबर पे H2SE आना चाहिए और फोर्थ नंबर पे लास्ट में जाएगा H2S। तो ये होना चाहिए बॉइलिंग पॉइंट का हमारा ऑर्डर इन हाइड्राइड्स के लिए। अगर देखा जाए तो स्टेटमेंट में आपको ये ऑर्डर नहीं गिवन है, कुछ और गिवन है जिसमें H2O को लास्ट में किया हुआ है जो कि गलत हो जाता है। तो इस हिसाब से पहला स्टेटमेंट गलत हो गया है। सेकंड स्टेटमेंट बोल रहा है the boiling points of these hydrides increase with increase in molar mass. बात सही है कि हाइड्राइड्स में मोलर मास बढ़ने के साथ साथ बॉइलिंग पॉइंट बढ़ता है, लेकिन इन सभी में आपने मॉलिक्यूलर मास ही थोड़ी देखा है। H2O में हम कौन सा फैक्टर देख रहे हैं? H bonding. बाकियों के अंदर मॉलिक्यूलर मास वर्क कर रहा है, इसका मतलब सभी के अंदर मोलर मास आंसर नहीं दे रहा है बॉइलिंग पॉइंट के ऑर्डर में, इसका मतलब सेकंड स्टेटमेंट भी गलत है। तो accordingly both statement first and second are incorrect, answer should be 1। MOT based question है बच्चों, स्टेटमेंट आपको आइडेंटिफाई करना है जो कि इनकरेक्ट है। Which amongst the following is incorrect statement. पहला स्टेटमेंट दिया हुआ है C2 molecule has 4 electrons in its 2 degenerate pi molecular orbitals. C2 molecule को अगर आप इलेक्ट्रॉन्स फिल करते हैं उसके एमओटी के अंदर, तो वो कह रहा है कि 4 इलेक्ट्रॉन होते हैं पाई मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स के अंदर जो डीजनरेसी रखते हैं। C2 molecule की बात करें तो टोटल इलेक्ट्रॉन्स कितने होते हैं? 12। आप इलेक्ट्रॉन्स की फिलिंग करेंगे तो करना स्टार्ट करेंगे सिग्मा वन एस टू से, sigma one s two, sigma star one s two, sigma two s two, sigma star two s two. उसके बाद में जो इलेक्ट्रॉन्स जाएंगे वो जाएंगे pi two p x, और पाई टू पी वाई ऑर्बिटल्स के अंदर, जिनकी एनर्जी एग्जैक्टली सेम होती है, इसीलिए इन्हें डीजनरेट भी कहा जाता है। आठ हाफ बढ़ चुके हैं, नाइन, टेन, इलेवन, ट्वेल्व, मतलब यहाँ भी दो आएंगे और यहाँ भी दो आएंगे। अगर आप देखें तो इन डीजनरेट पाई मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स में दो दो इलेक्ट्रॉन्स की फिलिंग करी है, टोटल चार। इसका मतलब पहला स्टेटमेंट सही है। H two plus ion has one electron, obviously बात है, एच टू में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, कैटायनिक फॉर्म दे रखी है आपको, सिंगल प्लस लगाया हुआ है, इसका मतलब एक इलेक्ट्रॉन रह गया है, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। O two plus ion is diamagnetic in nature, जो कि गलत है, और यही हमारा आंसर भी होगा क्योंकि हमें इनकरेक्ट ही चूज करना है। ओ टू प्लस आयन में फिफ्टीन इलेक्ट्रॉन्स हैं, फिफ्टीन का मतलब ये कहीं ना कहीं ऑड इलेक्ट्रॉन स्पीशीज है, और ऑड इलेक्ट्रॉन स्पीशीज है तो नेचर इसके अंदर पैरामैग्नेटिक ही होगा, क्योंकि कोई ना कोई इलेक्ट्रॉन तो आपको अनपेड मिलेगा ही मिलेगा, और एक इलेक्ट्रॉन इसमें अनपेड होता भी है पाई स्टार एंटी बॉन्डिंग के अंदर, इसका मतलब इसका जो नेचर है वो पैरामैग्नेटिक होगा। The bond orders of O two plus, O two, O two minus and O two minus two are respectively two point five, two, one point five, one. आप जब इनकी इलेक्ट्रॉन्स की फिलिंग करेंगे ओ टू प्लस के फिफ्टीन इलेक्ट्रॉन्स को, तो बॉन्ड ऑर्डर आपको टू पॉइंट फाइव मिलेगा। N B minus N A by two जो फॉर्मूला आपने पढ़ा होगा उसको लगा करके ओ टू के अंदर बॉन्ड ऑर्डर टू पॉइंट जीरो आता है, हम जानते हैं। ओ टू माइनस के अंदर बॉन्ड ऑर्डर वन पॉइंट फाइव आएगा, ठीक है, वन पॉइंट फाइव बॉन्ड ऑर्डर होगा इसका यहाँ पर, और ओ टू माइनस टू का बॉन्ड ऑर्डर निकल के आएगा वन पॉइंट जीरो। तो ये बॉन्ड ऑर्डर की वैल्यूज होंगी इसके अकॉर्डिंग। तो हमारे अकॉर्डिंग पहला ऑप्शन सही है, मतलब पहला स्टेटमेंट सही है, सेकंड सही है, फोर्थ सही है, सिर्फ third one is what incorrect, जो हमारा आंसर भी होगा क्योंकि हमें इनकरेक्ट ही चूज करना है, तो answer should be third option.
So the question is which of the following statement is not correct about diborane. आपको इनकरेक्ट स्टेटमेंट को डाइबोरेन के रिगार्डिंग पिक करना है। पहला स्टेटमेंट है the four terminal B H bonds are two centre two electron bonds. देखिए अगर हम डाइबोरेन के स्ट्रक्चर पर फोकस करें, this is the structure of diborane. Diborane के स्ट्रक्चर में आपको जो साइड में हाइड्रोजन नजर आ रहे हैं इनको हम लोग टर्मिनल हाइड्रोजन कहते हैं। और टर्मिनल हाइड्रोजन वाला जो हमारे पास में बॉन्ड है इसमें आप देख सकते हैं ये आपके पास में एक इलेक्ट्रॉन है, ये आपके पास में दो इलेक्ट्रॉन हो गए, तो इस बॉन्ड में आपके पास में two centre two electron nature आ गया, दो एटम है और दो इलेक्ट्रॉन है। तो ऐसे हमारे पास में कितने बॉन्ड होंगे आप देख सकते हैं वन टू थ्री फोर, क्योंकि चार टर्मिनल हैं तो ऐसे हमारे पास में चार होंगे बॉन्ड। तो स्टेटमेंट नंबर वन तो एकदम करेक्ट हो गया। स्टेटमेंट नंबर टू की अगर हम बात करें, the four terminal hydrogen atoms and the two boron atoms lie in one plane, बिल्कुल सही बात है। देखिए अगर आप वापस इस स्ट्रक्चर पर आते हैं तो इस स्ट्रक्चर के अंदर जो आपको दो बीच वाले हाइड्रोजन नजर आ रहे हैं, they are known as bridging hydrogen and they are out of the plane. मतलब क्या है कि मान लीजिए अगर डाइबोरेन जो है वो इस बोर्ड के प्लेन में मौजूद है तो इस बोर्ड के प्लेन के अंदर आपको दोनों के दोनों बोरोन के एटम और चारों के चारों टर्मिनल के हाइड्रोजन नजर आएंगे। केवल जो ब्रिजिंग हाइड्रोजन है वो आपको आउट ऑफ द प्लेन दिखेगा। एक आपको दिख रहा है आउट ऑफ द प्लेन इस तरफ, तो एक होगा इनवर्ट्स द प्लेन इस तरफ। उस उन दोनों को छोड़ करके बाकी के दोनों बोरोन एटम और चारों टर्मिनल हाइड्रोजन तो प्लेन के अंदर होंगे। तो स्टेटमेंट नंबर टू एकदम करेक्ट है। स्टेटमेंट नंबर थ्री की बात करें तो both the boron atoms are sp2 hybridized, ये एकदम गलत बात है, क्योंकि अगर आप बोरोन का हाइब्रिडाइजेशन पे यहाँ पर फोकस करते हैं तो आपको यहाँ पर इसका हाइब्रिडाइजेशन sp3 नजर आएगा, इस वाले बोरोन का हाइब्रिडाइजेशन भी sp3 नजर आएगा। तो इसका हाइब्रिडाइजेशन बोरोन का sp3 है ना कि sp2। तो तीसरा स्टेटमेंट इनकरेक्ट हो गया है। और चौथे की अगर बात करें तो वो कह रहा है there are two three centre two electron bonds, बिल्कुल सही बात है। देखिए अगर आप इस बॉन्ड के ऊपर फोकस करते हैं तो आप ये बात अच्छे से जानते हैं कि इस बॉन्ड को हम लोग बनाना बॉन्ड कहते हैं, क्योंकि इस बॉन्ड के अंदर हमारे पास में three centre two electron bond nature होता है। एक बनाना बॉन्ड ऊपर की ओर होता है तो एक बनाना बॉन्ड नीचे की ओर होगा। तो स्टेटमेंट नंबर फोर भी एकदम करेक्ट हो गया है। तो इस सवाल का हमारे पास आंसर क्या चला जाएगा, इनकरेक्ट यानी कि नॉट करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन। थर्ड ऑप्शन हमारे पास में सवाल का आंसर है। So the question is identify the incorrect statement from the following. आपको इनकरेक्ट स्टेटमेंट को पिक करना है। फर्स्ट स्टेटमेंट हमसे कह रहा है the oxidation number of K in KO2 is plus four. देखिए अगर हम पहले कंपाउंड की बात करें जो कि हमको KO2 कंपाउंड दे रखा है, तो KO2 कंपाउंड को अगर आप ब्रेक करते हैं तो ये आपको K प्लस और O2 माइनस में टूटता हुआ नजर आएगा। और यहां से आप क्लियरली देख सकते हैं कि K का ऑक्सीडेशन नंबर प्लस फोर नहीं है, प्लस वन है। तो पहला स्टेटमेंट तो हमारे पास में इनकरेक्ट हो गया। स्टेटमेंट नंबर टू की बात करें तो वो कह रहा है ionization enthalpy of alkali metals decreases from top to bottom in the group. देखिए अगर हम ग्रुप की बात करते हैं तो ग्रुप में टॉप टू बॉटम जाने पर रेडियस लगातार बढ़ता है, और क्योंकि रेडियस लगातार बढ़ता है इसलिए टॉप टू बॉटम जाने पर आईपी लगातार घटता है। क्यों? क्योंकि हम ये बात जानते हैं कि आईपी जो होता है वो रेडियस के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। तो स्टेटमेंट नंबर टू एकदम करेक्ट है कि अगर हम टॉप टू बॉटम जाएंगे किसी ग्रुप में, like for example alkali group में अगर हम जाते हैं तो हमको आईपी ग्रेजुअली डिक्रीज होता हुआ नजर आएगा। स्टेटमेंट नंबर थ्री कह रहा है कि lithium is the strongest reducing agent among the alkali metal. बिल्कुल सही बात है। देखिए अगर हम एसआरपी सीरीज या एसओपी सीरीज के बेस पर बात करते हैं और अगर हम यहाँ पर रिड्यूसिंग नेचर की या रिड्यूसिंग एजेंट के ऑर्डर की बात करते हैं तो फर्स्ट ए के अंदर लिथियम सबसे पावरफुल रिड्यूसिंग एजेंट होता है, उसके बाद सीजियम का नंबर आता है, उसके बाद रुबिडियम का नंबर आता है, फिर पोटेशियम का नंबर आता है और लास्ट में जाकर के सोडियम का नंबर आता है। और इसमें अब आप देख सकते हैं कि क्लियरली सबसे आगे कौन है, लिथियम। तो स्टेटमेंट नंबर थ्री भी एकदम करेक्ट हो गया है। एंड द स्टेटमेंट नंबर फोर हमसे कह रहा है alkali metals react with water to form their hydroxide. ये स्टेटमेंट भी एकदम करेक्ट है। देखिए अगर हम alkali metal, let us suppose उसको मैं अगर एम से शो करता हूं, अगर मैं उसको वाटर में डिसॉल्व करता हूं तो मुझे यहां पर मेटल का हाइड्रोक्साइड बनता हुआ नजर आएगा और साथ में यहां पर हाइड्रोजन गैस हमको यहां पर इवॉल्व होते हुए दिखेगी। तो क्लियरली आप देख सकते हैं कि ये जो हमारे पास MOH बना ये क्या है, हाइड्रोक्साइड। तो स्टेटमेंट नंबर फोर भी एकदम करेक्ट हो गया है। तो हमारे पास में इस सवाल का आंसर यानी कि इनकरेक्ट ऑप्शन पूछ रहा है वो कौन चला जाएगा, तो वो होगा हमारे पास में फर्स्ट ऑप्शन। आंसर है इसका फर्स्ट ऑप्शन।